हे गाइस, आज हम बात करेंगे black panther wakanda forever की कहानी के ऊपर। पहले ही सीन में हमें सूरी को दिखाया जाता है जो अपने ही कंप्यूटर लैब पे एक सिंथेटिक जड़ी बूटी बनाने में लगी थी, लेकिन उसमें वो असफल होती है। उसके बाद सूरी को खबर आती है जो उसका भाई टिचला की मौत हो चुकी है और इसी बात से सूरी बहुत ही दुखी होती है। इसके बाद हमें एक फ्यूनियल दिखाया जाता है और इसमें हमारे ब्लैक पैंथर को अंतिम विदाई दी जाती है। उसके बाद हमें अमेरिका का एक सदन दिखाया जाता है जहां बहुत से देशों के नेताएं मौजूद थे और वो वकांडा पर इल्ज़ाम लगा रहे थे जो वकांडा वाइब्रेनियम का सौदा उनके साथ नहीं कर रहा है, कोई भी शेयर नहीं कर रहा है। इसके जवाब में राजमाता कहती हैं जो आप जितने शरीफ दिखते हैं उतना शरीफ है नहीं। ये बोलकर वो कुछ सोल्जर्स को पकड़ के लेकर आती हैं जो वकांडा गए थे वाइब्रेनियम को चुराने के लिए। उसके बाद सरकार के दो लोग सूट पहने हुए समुंदर में एक मेटल डिटेक्टिव मशीन को लेकर वकांडा के बाहर वाइब्रेनियम खोजने के लिए निकले थे और उन्हें वाइब्रेनियम मिल जाता है और तभी कुछ अटलांटियस के लोग आकर उन पर हमला कर देते हैं और उन सभी को मार देते हैं। उसके बाद राजमाता रमोंडा सूरी के पास जाती हैं और वो सिंथेटिक जड़ी बूटी बनाने को बोलती हैं और ये भी बताती हैं जो उसका आज भाई की बरसी है। ये बोलकर वो उन्हें एक पहाड़ी इलाके में लेकर जाती हैं और अपने भाई के फ्यूनियल के कपड़े जलाने को बोलती हैं जिससे उन्हें शांति मिले। उसके बाद यहाँ टपकता है नेमोर। नेमोर राजमाता को बताता है कुछ लोग हैं जो वकांडा के बाहर भी वाइब्रेनियम को चुरा रहे हैं। उसने उन्हें मार दिया है लेकिन वो इसमें वकांडा की मदद चाहता है जो वो साइंटिस्ट को पकड़ के लेके आए जो मेटल डिटेक्टिव मशीन को बनाया है। मेटल डिटेक्टिव मशीन को भी वो वकांडा में छोड़ के जाता है। उसके बाद कुछ कबीले के लोग को लेकर राजमाता ये विचार निवेश करती हैं जो साइंटिस्ट को कैसे वाकांडा में लेकर आएँ और नेमोर को कैसे रोकें। साइंटिस्ट को पकड़ने के लिए राजमाता ओकायू को ये दायित्व देती है। यहाँ ओकायू अपने साथ सूरी को भी ले जाना चाहती थी। पहले तो राजमाता नहीं बोलती हैं, उसके बाद मान जाती हैं। यहाँ ओकायू और सूरी एक सरकारी ऑफिसर से मिलती हैं। सरकारी ऑफिसर यहाँ बताते हैं जिस लड़की ने मेटल डिटेक्टिव मशीन बनाया है वह एक लड़की है जो जिसका नाम रीरी है। ये सुन के सूरी और ओकायू उस बच्ची के घर पहुंच जाते हैं और उसे लेकर एक गैराज में आते हैं जो रीरी का होता है और वहाँ बहुत सारे टेक्नोलॉजी और मशीन्स को देखते हैं। इतने में ही वहाँ पहुँच जाता है एफबीआई जो उस घर को पूरे चारों तरफ से घेर लेते हैं। लेकिन सूरी और ओकायू और रीरी तीनों एफबीआई को चकमा देकर वहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन रास्ते में नेमोर के कुछ साथी उनके रास्ता रोक लेते हैं और यहाँ ओकायू और नेमोर के कुछ साथी के बीच झड़प हो जाती है जिसमें सूरी और रीरी को नेमोर के कुछ साथी उठा ले जाते हैं। इस बात से गुस्सा होकर राजमाता रमोंडा ओकाई को अपने जनरल पद से निकाल देती हैं। इसके बाद राजमाता रमोंडा नाकिया के पास जाती हैं और वहाँ उसे बोलती हैं जो वाकांडा में हर कुछ सही नहीं चल रहा है, सूरी अगवा हो चुकी है और उसे ही सूरी को वापस लेके आना है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है सूरी और रीरी को एक गुफा में रखा गया है।
उधर नाकिया एक औरत से मिलती है जो बताती है वो एक जगह से नेमोर को उठते हुए देखी हैं। इसके माध्यम से नाकिया को पता चल जाता है नेमोर का अड्डा कहाँ है और वो सूरी को बचाने के लिए निकल जाती है। उसके बाद हम नेमोर को देखते हैं जो सूरी को ये बताता है जो हमें साइंटिस्ट को मार देना चाहिए और इस काम में वो उसके मदद करे, लेकिन सूरी उसकी मदद करने के लिए नहीं बोल देती है। इसके बाद सूरी नेमोर को पूछती है जो आप इंसान हैं या फिर क्या हैं। इसके जवाब में नेमोर बताता है जो हम इंसान कभी हुआ करते थे, एक महामारी में एक जड़ी बूटी खाने के कारण हमें ज़मीन में सांस लेने में तकलीफ़ होने लगी और हम पानी में सांस लेने की एक अजब शक्ति के मालिक हुए और हम पानी में ही इसीलिए बसेरा अपना बना लिए। यह बोलकर नेमोर सूरी को समुद्र की सैर कराने के लिए ले जाता है। इसके बाद नाकिया अपने एडवांस सबमरीन की सहायता से सूरी और रीरी के पास पहुंच जाती हैं। यहाँ नेमोर के एक साथी के साथ नाकिया का झगड़ा हो जाता है। हाथापाई में नेमोर का साथी मर जाता है और नाकिया सूरी और रीरी को लेकर वकांडा चली जाती है। नेमोर का एक साथी मर जाने के कारण नेमोर गुस्से में आकर वकांडा में हमला कर देता है। बाद से सूरी नाराज होकर उड़न तश्तरी लेकर नेमोर को रोकने के लिए निकल निकल पड़ती है। यहाँ एंट्री होता है नेमोर की। नेमोर को देखते हुए एक कबीले का आदमी नेमोर के ऊपर हमला करता है, लेकिन नेमोर का एक घुसा से उसकी हालत पतली हो जाती है। इसके बाद नेमोर बड़े ही खूबसूरती से बड़े बड़े उड़न तश्तरियों को हमला करके तोड़ रहा था, तबाह कर रहा था।
इसके बाद नेमोर को राजमाता और रीरी दिखती है। जब रीरी को मारने के लिए नेमोर आता है तो राजमाता रीरी के सामने आकर रीरी को प्रोटेक्ट करते हैं। ये देखकर नेमोर गुस्सा हो जाता है और बहुत सारे वाटर बॉम्ब्स राजमाता की ओर फेंकता है, जिससे राजमाता और रीरी दोनों ही डूबने लगते हैं। रीरी तो बच जाती है लेकिन राजमाता की मौत हो जाती है। ये देखकर पूरी बहुत ही दुखी होती है।
इसके बाद हम राजमाता का फ्यूनियल देखते हैं। इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाया जाता है सूरी सिंथेटिक जड़ी बूटी बना लेती है और वो जड़ी बूटी खाकर वो एक अन्य लोक में पहुंच जाती है, जहां मुलाकात होती है एक शख्स से। अब I hope आप उस शख्स को जानते हैं। वो शख्स उसे बताता है सूरी के पास अब दो चॉइस है, या तो वो नेमोर को मार दे या फिर अपने भाई की तरह रहमदिल हो जाए। इस बात से गुस्सा होकर सूरी वापस आ जाती है और एक डमी पे अपना हाथ मारती है। वो डमी सीधा दीवार पे जाके लगती है, जिससे समझ जाता है, जिससे सूरी समझ जाती है जो उसके पास भी ब्लैक पैंथर की ताकत आ जाती है। उसके बाद एक कबीला दिखाया जाता है जहां हमारे प्यारे ब्लैक पैंथर की एंट्री बहुत ही धांसू तरीके से होती है।